इस वाले मांझे को टेस्ट करने वाला हूँ, देखना चाह रहा हूँ कि ये वाली पतंग कैसे चलती है, इस पर कैसे नहीं चलती।
तो दोस्तों नीचे का पैंच बनाऊंगा मैं, हाँ जी पूरा नीचे का पैंच बनेगा। अपोनेंट के काफ़ी नीचे गया।
सो हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सभी के? I hope दोस्तों आप सब अच्छे होंगे। और मौसम का व्यू देखिए दोस्तों, सामने की तरफ कितना शानदार मौसम हो रहा है भाई। आज दोस्तों हवा है वेस्ट साइड की, बहुत ही बढ़िया हवा है और भाई आज खुल के हवा चल रही है, बढ़िया एकदम फर्स्ट क्लास, ठीक है ना। तो आज खुल के पैंच होगा। ठीक है दोस्तों, पतंग मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए पतंग ये वाली होने वाली है। पतंग कितनी शानदार है, आप खुद ही नज़र मार लो। ये देखो दोस्तों कितनी शानदार पतंग है भाई। और ये जो पतंग है ना दोस्तों, ये टूर्नामेंट kite है मंझोली, ठीक है। हमेशा से एक ही बात कहता हूँ चैनल पे, मांझा लो, ओरिजिनल उड़ाओ, लोकल मांझा मत यूज़ करो, क्योंकि लोकल से सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपको और दूसरे इंसान को हार्म ही पहुँचेगा,
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
आप उसको कुछ और दे भी नहीं सकते, ठीक है ना। ओरिजिनल मांझा आप कोई सा भी यूज़ करो, कॉटन का करो, कैसा भी यूज़ करो दोस्तों, ठीक है। आपको प्रायोरिटी और कंपटीशन लेवल पे इतने अच्छे तरीके से आपको डिजर्वनेस कराएगा कि आप उसका मज़ा अलग ही लेवल पे एक्सट्रीम करोगे, ठीक है ना। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार ये वाली जो पतंग है, इस वाली पतंग से यार हम कौन सा वाला मांझा लड़ाने वाले हैं। तो भाई मांझा आज लड़ेगा ये वाला, देख रहे हो भाई, ये वाला मांझा लड़ेगा। ये वाला मांझा यार खत्म नहीं होके दे रहा, पता नहीं क्यों नहीं खत्म होके दे रहा भाई। तो आप दोस्तों एक चीज़ सुनिए, इंस्टाग्राम पे बहुत से लोग मुझसे ये पूछते हैं कि भैया 3000 मीटर ही तो है, इतना महंगा मांझा है, कौन खरीदेगा। मैंने कहा भाई उसकी एक बार थिकनेस चेक करो और पता लगाओ कि वो कितना बारीक है और अदर मांझों से, ठीक है ना। इसकी 3000 और औरों की 5000 6000 मीटर थ्रेड बराबर होती है।
ओके।
आप इसकी 200-300 मीटर थ्रेड बता लो, फिर उसके पीछे सद्दी बांध के खींच मारो दोस्तों, शाम तक तो मुझे लगता नहीं खत्म हो पाएगा आप पे, वही मांझा नहीं खत्म हो पाएगा। तो जो खींच के लवर है ना, उनके लिए तो भाई ज़बरदस्त चीज़ है ये, ठीक है ना। और मैंने अभी तक इससे ढील से भी बहुत अच्छे तरीके से लाया और खींच से भी बहुत अच्छे तरीके से इसको यूज़ किया दोस्तों। 6 महीने हो गए, 6 महीने में इसकी एक रील ही खत्म हुई होगी या 1.5 रील खत्म हुई होगी, ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा खत्म ही नहीं हुई। तो आज मैं फिर से इस मंजोली वाली पतंग से इस वाले मांझे को टेस्ट करने वाला हूँ। देखना चाह रहा हूँ कि ये वाली पतंग कैसे चलती है, इस पर कैसे नहीं चलती और कितने पैसे कटेंगे इस वाले मांझे से आज हम फिर, ठीक है ना। और दोस्तों आपके दिमाग में एक क्वेश्चन होगा कि भैया ये वाली पतंग आपको कितने की पड़ी मंजोली। तो भाई मैं आपको बता दूँ, ये वाली पतंग मुझे पड़ी है 10 रुपये की, ठीक है। अगर आपको भी चाहिए तो आप मुझे DM करो इंस्टा पे, मैं आपको ये पतंग प्रोवाइड करवा दूँ, ठीक है। बिल्कुल एकदम सिक्योर हुई कमांड, सिक्योर हुई ठड्डे। मेरा कोई शॉप वॉप तो है नहीं, लेकिन हाँ जो कोई बंदा मुझे रिक्वेस्ट करेगा मैं उसके लिए प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है ना। या फिर मैं उसको सेलर का नंबर दे दूंगा, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलते हैं, पतंग उड़ाते हैं और आपको दिखाते हैं, मज़ा लेते हैं भाई। और एक बार कमेंट में वो मार और कर दो, और जो साले फूके हैं ना उनकी ओर फूंक दो। लव you भाई। चलो
आइए दोस्तों एक बार फिर इस वाले मांझे का मज़ा लेते हैं। कम से कम एक साल बाद फिर से मैं इस वाले मांझे को यूज़ कर रहा हूँ। और पतंग दोस्तों अगर आपके पास में अच्छी नहीं है तो भाई आपको फिर कोई हक नहीं बनता ऐसे मांझे को यूज़ करने का।
बिना बात के इस मांझे की बेइज्जती मत करना आप लोग, ठीक है ना। तो पतंग मैंने पार कर दी है, पतंग की घुमाव देख सकते हो कितना बढ़िया शानदार घूम रहा है। और इस पतंग को अभी खींच के भी देख लेते हैं। आय हाय आय हाय, क्या शानदार रॉकेट की तरह खींच रही है पतंग।
दोस्तों पतंग में देखिए, पतंग में कितने शानदार चक्कर लग रहे हैं और सामने का व्यू देखिए दोस्तों। अगर मैं 4000 रुपये में किसी फ़ोटोशॉप वाले को भी क्रिएट करके रखवाऊँ ना कि भाई ऐसा व्यू चाहिए सामने का एडिटिंग वेडिटिंग करके, तब भी नहीं हो पाएगा। ये रियल है दोस्तों। ये देखिए, तो ये देखिए व्यू कितना मस्त आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, आय हाय क्या ख़तरनाक तरीके से। ये देखिए दोस्तों खींच देखिए दोस्तों कितनी शानदार तरीके से खींच रही है पतंग। आय हाय वाह भाई वाह, हा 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 हा।
बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा।
दोस्तों जैसे कि मैं आप सभी से कह रहा था कि भाई एक बार हम इसको डरपेंजर से उड़ा करके एक बार चेक कर लेंगे कि ये कैसा है कैसा नहीं है, ठीक है ना। तो अभी हमारी पतंग ऊपर की तरफ बधी हुई है, ठीक है ना। डरपेंजर का मांझा चढ़ा हुआ है। और ये देखिए दोस्तों, अब मैं यहाँ से मांझा तोड़ता हूँ और पीछे सद्दी बांधता हूँ, फिर आपको खींच के भी पैंच दिखाऊंगा, ठीक है ना। पतंग देखिएगा एक बार आप, वो जा रही है हमारी पतंग आसमान में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अभी हम आपको पैंच दिखाते हैं डायरेक्ट, ओके।
चलिए शुरू करते हैं।
आइए दोस्तों पहले मैच की तरफ। ये सामने अपोनेंट की पतंग, मेरी पतंग ऊपर की तरफ है। ये मांझे जितने ही पुराने होंगे दोस्तों उतना ही अपना अच्छा रिजल्ट दिखाएंगे भाई, ठीक है ना। तो दोस्तों नीचे का पैंच बनाऊंगा मैं, हाँ जी पूरा नीचे का पैंच बनेगा। अपोनेंट के काफ़ी नीचे गया और भाई मुड्डा तिरछा करके भी दोस्तों बाहर की तरफ खींचा है बहुत तेजी के साथ में। ये देखिए दोस्तों, it's like a blade की तरह मैंने काम कर दिया यहाँ पे भाई। उसको मौका ही नहीं मिला, उसको क्या करना है सोचने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिला भाई। तो दोस्तों आपने देखा कि यार खींच में तो इन मांझों का कोई तोड़ होता ही नहीं है, और जैसे मांझे पुराने होते हैं वैसे ही ये अपना रंग बहुत ही अच्छा दिखाते हैं दोस्तों। तो अभी सामने की तरफ जो पैच चल रहा है, रेड सर्कल में मेरी पतंग है, ब्लू सर्कल में अपोनेंट की पतंग है। मैं अपोनेंट के ऊपर से पैच लड़ा रहा हूँ दोस्तों, फंसा करके लड़ाने वाला हूँ। तो भाई हमने अपोनेंट के ऊपर से ही पहले से पहले चक्कर लगाने स्टार्ट कर दिए है ताकि उसको मौका आगे तक का ना मिले। अब भाई ढील में भी देख लेते हैं, ढील में कैसे कमाल करता है मांझा, कैसा कमाल नहीं करता। और ये अभी तक कंटिन्यू मेरा चक्कर लग रहा है दोस्तों, और मैं आ गया हूँ लेफ्ट साइड की तरफ, अपोनेंट निकल गया राइट साइड की तरफ, क्रॉस फिट पैच हो चुका है। पैच बहुत बुरी तरीके से फंस चुका है दोस्तों, अब ना तो वो निकल सकता ना ही मैं निकल सकता। अभी जो पतंग है दोस्तों हल्की हल्की घूम भी रही है और हल्की हल्की आसमान की तरफ चढ़ाई भी कर रही है। ये पैच कब होते हैं ऐसे, जब दोस्तों थोड़ी हवा मंदी की तरफ चल रही हो, है ना। अपनी पतंग को उस टाइम पे घुमाना नहीं चाहिए क्योंकि आपकी डोर नीचे लगेगी, तो इसका मतलब यह है कि घस से ज़्यादा लगने वाले हैं आपकी पतंग में। तो भाई अपनी पतंग को हल्की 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 आसमान की तरफ को उठाइए बिना घुमाए, और जब आपकी पतंग बिल्कुल एकदम टाइट हो, हवा में हो, तब भाई आपको भर्रे मारने चाहिए और दबा करके मतलब चक्कर पे चक्कर मारने चाहिए। अभी मेरी पतंग ऊपर की तरफ उठ गई है, उसकी पतंग नीचे की तरफ है, मतलब वो भी पूरी मशक्कत कर रहा है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अभी देखते दोस्तों कुछ ही देर में रिजल्ट आने वाला है। और पतंग अभी बहुत ज़बरदस्त तरीके से ढील पे ढील चल रही है भाई।
अब दोस्तों मौका है कि अपनी पतंग में चक्कर लगाया जाए, क्योंकि पतंग बिल्कुल टाइट हो चुकी है दोस्तों। अब भाई चक्कर लगाने का टाइम आ चुका है। ये देखिए दोस्तों मैंने अपनी पतंग में चक्कर लगाना स्टार्ट कर दिया है और अभी कुछ नहीं कह सकता भाई मैं, चक्कर पे चक्कर लग रहे हैं, बहुत बढ़िया फैंच लग रहा है। ओ भाई काट दी, वो मारा लगा तू साफ साले की। दोस्तों ये है इस वाले मांझे का कमाल।
रेड सर्कल वाली दोस्तों मेरी पतंग रही, ब्लू सर्कल में अपोनेंट की पतंग रही। अपोनेंट ने पहले से ही मन बना रखा था कि भाई ऊपर से पैंट डालना है और उसने भाई ऊपर से पैंट डाल दिया है, फंसा करके लड़ाया, चक्कर पे चक्कर उसकी पतंग में लग रहे हैं। मैंने भी अपनी पतंग में भी कंटिन्यू चक्कर देना स्टार्ट कर दिया दोस्तों, फंसा करके ये पैंच लड़ चुका है दोनों का। और दोस्तों देखिए मेरी पतंग में कंटिन्यूसली चक्कर लग रहे हैं, मैं अपने चक्कर यहाँ पे रोक नहीं सकता, अगर रोकूंगा तो भाई मेरी कटेगी। और देखिए दोस्तों इस मांझे का रिजल्ट देखिए, तुरंत ही साफ, मतलब बातों बातों में खेल खत्म कर दिया। दोस्तों ब्लू सर्कल में अपोनेंट की पतंग है, रेड सर्कल में मेरी पतंग है। मैं ऊपर से हूँ दोस्तों, अपोनेंट नीचे से है। ये पैंच भी फंसा करके लड़ाऊंगा, पहले से ही मैंने चक्कर स्टार्ट कर दिया पतंग में लेने और अपोनेंट के ऊपर रखा, पैंच फंस चुका है बहुत बुरी तरीके से, अपोनेंट के ऊपर रख के चला रहा हूँ बहुत खतरनाक तरीके से। और ये देखिए दोस्तों मांझे की धार देखिए, पो मारा लगा तू साहब, ये है भाई इस मांझे की ताकत, पो मारा।
दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता क्या आती है प्लास्टिक वाले मांझों में, भाई उनमें टाइम बहुत लगता है काटने में, ठीक है ना, साला कटते ही नहीं है। और भाई सबसे बड़ी बात है नुकसान लोगों की जान का। और इन वाले मांझों में खासियत यह है कि भाई ये तुरंत रिजल्ट दे देते हैं। तो ब्लू सर्कल में आप अपोनेंट की पतंग देख सकते हो, रेड सर्कल में मेरी पतंग देख सकते हो। मैं पैंच जो बना रहा हूँ दोस्तों, नीचे से मैंने पैंच बनाया और अपनी पतंग को बिल्कुल सीधा खड़ा कर दिया। भाई मैंने ये सोचा है दिमाग में कि मैं उसकी पतंग को लटका के उसको मतलब काम तमाम कर दूंगा उसको लटका करके। तो भाई अभी मेरी पतंग ऊपर की तरफ चल रही है बिल्कुल हवा में एकदम बढ़िया फर्स्ट क्लास तरीके से, क्योंकि मैं यहाँ पे पतंग अपनी घुमा नहीं सकता दोस्तों। अगर मैं यहाँ पे चक्कर लगाऊंगा तो भाई हो सकता है कि पैंच निकल जाए। और थोड़ी सी कंट्रोल से बाहर हुई पतंग और पैंच निकल गया दोस्तों। ये देखिए कैसे घूमने लगी। फिर से मैं ट्राई कर रहा हूँ दोस्तों, उसके नीचे की तरफ गया, घुसा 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 घुसा, जैसी डोर टच होगी तुरंत मैं ढील दे दूंगा यार। यहाँ पे घुसा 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 और टच नहीं हुई, टच नहीं हुई, टच नहीं हुई, हल्की सी टच नहीं हुई और भाई ओहो यार दोस्तों पता भी नहीं चला भाई कब टच हुई और कब खत्म हो गई यार। यहाँ पे भाई सबसे बड़ी गलती यही होती है।
तो दोस्तों देख लिया आपने derpanzer के साथ में पैचे पर ज़बरदस्त रिजल्ट है अभी भी इसका। और सबसे बड़ी बात है कि ये प्लास्टिक नहीं है, तो भाई बहुत ही बेहतरीन लड़ रहा है मांझा, ठीक है ना। कम से कम पतंग भी देख लीजिए आपने कितनी पतंग काट दी है। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है आपसे यार, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो मेरे प्यारे भाइयों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, पैसा नहीं लगता चैनल को सब्सक्राइब करने में, ठीक है ना। ले संभालना मैं प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने भाई को सपोर्ट करो। मैं ऐसे ही दमदार दमदार लोग आपके सामने लाता रहूँगा। मिलता हूँ जल्दी से नेक्स्ट व्लॉग पे, तब तक के लिए गाइस जय भारत।